साथियों, हमारा देश का दुरुभाग रहा कि रेल्वेज जैसी महत्वपुन व्यवस्ता, जो सामान्य मानवी के जीवन का इतना बड़ा हिस्सा है, उसे भी राजनीती का अखाड़ा बना दिया गया था। आजादे के बाद भी भारत को एक बड़ा रेल्वेज नेटवर्क मिला था। लेकिन रेल्वेज के आधुनी करण पर हमेशा राजनीतीक स्वार्द हावी रहा। राजनीतीक स्वार्द को देखकर तभी अताय किया जाता था कि कौन रेल्मंत्री बनेगा, कौन नहीं बनेगा। राजनीतीक स्वार्द ही ताय करता था कि कौन सी ट्रेन की स्टेशन पर चलेगी। राजनीतीक स्वार्द ने ही बजेट में ऐसी ऐसी ट्रेनों की गोशना करवाई जो कभी चली ही नहीं। हालत ये थी कि रेल्वे की भर्तियों में राजनीती होती थी बड़े पैमाने पर ब्रस्टाचार होता था। हालत ये थी कि गरीब लोगों की जमिन चीन कर उन्हें रेल्वे में नोकरी का जासा दिया गया। देश में मौजूद हजारों मानव रहीत क्रॉसिंग को भी अपने ही हाल पर छोड़ दिया गया था। रेल्वे की सुरक्षा, रेल्वे की स्वच्चता, रेल्वे प्रेटफॉर्म की स्वच्चता सब कुछ नजरंदाज कर दिया गया था। इन सारी परिस्थितियों में बडलाव 2014 के बाद से आना शुरू हुआ है। जब देश के लोगों ने स्थीर सरकार बनवाई, जब देश के लोगों ने पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनवाई। जब सरकार पर राजनेतिक सौधेबाजी का दबाव हटा, तो रेलवे ने भी चेन की सांस ली और नईू उचाई पाने के लिए दोड़ पड़ी। आज हर भारतवासी भारतियर रेल का काया कल्प होते देखकर गर्व से भरा हुआ है। भाई और भेनों, राजस्तान के लोगों ने हमेशा हम सभी को अपना भरपूर आसिरवाद दिया है। शुर्विरों की इस धर्ति को आज हमारी सरकार नई संभावनों और नए अवसरों की धर्ति भी बना रही है।